हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing है। ओके दोस्तों, इसे एंड तक देखना है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। एंड तक देखेंगे तो जान पाएंगे कि काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है आज की वीडियो में। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूँ आपके और हमारे अपने चैनल में। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन केस अगर पसंद आती है comment करके भी बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बहुत ज़रूरी है। ओके दोस्तों, बेल आइकन को दबाएंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके से आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी अपकमिंग वीडियो की, और हमें मोटिवेशन मिला करेगी नई और अच्छी अच्छी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो बनाने के लिए। ओके दोस्तों, तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ YouTube की कुछ ऐसी चीज़ें जो शायद आपको पता ना हो। दोस्तों जैसे ही आप YouTube खोलते हैं तो YouTube पे कोई भी वीडियो इनकेस अगर आप खोलते हैं, चलिए दोस्तों एक काम करते हैं, एक वीडियो कोई खोल लेते हैं, आवाज़ थोड़ा स्लो कर देते हैं। जैसे ही आप खोलिए, चलिए दोस्तों बीबी की वाइन्स की एक नई वीडियो आई है, आप जैसे ही इसे खोलेंगे यहाँ पे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, मैं बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों एस इस पर क्लिक करके आप क्वालिटी किसी वीडियो की चेक कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं, यानी कि आप कर सकते हैं 144, 240, 360, 480 इस तरीके से। ओके दोस्तों, लेकिन दोस्तों ये एक लिमिटेड मात्रा तक ही जाती है। ओके दोस्तों, 1080 तक। लेकिन दोस्तों कई कंडीशन में क्या होता है, ये सिर्फ 720 तक ही जाती है, ये फिर भी 1080 तक जा रही है पिक्सल तक, लेकिन 720 तक ही जाती है। इनकेस आपको और ज़्यादा 4K तक भी जाना है तो आप कैसे जाएंगे, आपको इंटरनेट की दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोस्तों जितनी हाई रेजोल्यूशन की आपकी वीडियो होगी उतना आपका नेट फूकेगा। इनकेस अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं अनलिमिटेड, तो दोस्तों ऑब्वियसली आप अच्छा रेजोल्यूशन देखना चाहेंगे, तो आप कैसे देख पाएंगे, मैं बताता हूँ कैसे। यहाँ पे तो दोस्तों सिर्फ 1080 का ही है। ओके दोस्तों, अब चलिए दोस्तों मैं एक काम करता हूँ, एक वीडियो ले लेता हूँ, कोई भी वीडियो की लिंक ले लेते हैं। चलिए टेक्निकल गुरुजी की वीडियो है, इसी की लिंक ले लेते हैं। ओके दोस्तों, और इसे कर लेते हैं कॉपी। कॉपी जैसे ही करेंगे, अब इसका मुझे हाई रेजोल्यूशन देखना है, तो दोस्तों इसका एक तरीका ये है कि आप वीपीएन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन वीपीएन यूज़ करने के लिए आपको वीपीएन डाउनलोड करो, ये करो, वो करो, बहुत सारे रहते हैं उसमें पचड़े। लेकिन दोस्तों आप डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्रोम पे जाना होगा। क्रोम पे जैसे ही जाएंगे दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे इस यूआरएल को पेस्ट कर देना है। पेस्ट जैसे ही करेंगे तो एक अलग यूआई खुल जाएगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे 3 डॉट पे आपको क्लिक करना है ऊपर, और यहाँ डेस्कटॉप, डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है। अब ये इस तरीके से एआई इसका बन चुका है। यहाँ पे इसे थोड़ा इस तरीके से अपनी फिंगर्स से थोड़ा जूम इन करेंगे और यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद आप क्वालिटी पे जाएंगे और क्वालिटी पे जाने के बाद देख सकते हैं ऊपर और इसका रिजोल्यूशन एच डी तक बढ़ा सकते हैं क्वालिटी। ओके दोस्तों, किसी किसी का जिसका 480 पिक्सल तक दे रखा है रिजोल्यूशन, उनका भी आपको यहाँ पे 1080 तक मिल जाता है। ओके दोस्तों, तो काफ़ी कूल है ये तरीका जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जिसका 1080 का है 1080 तक का रहेगा, जिसका रिजोल्यूशन सिर्फ 360 का है उसका भी यहाँ पे थोड़ा हाई रिजोल्यूशन देखने को मिल जाता है। ये बहुत अच्छी सेटिंग है इसकी, ये क्रोम में आपको मिल जाती है। ओके दोस्तों, इनकेस अगर आप वीपीएन यूज़ करना चाहें तो वीपीएन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी एफर्ट्स ज़्यादा हैं। चलिए दोस्तों, अब दोस्तों एक और चीज़ बताता हूँ मैं YouTube की। ओके दोस्तों, दोस्तों YouTube पे आप वीडियो शेयर करते हैं। ओके दोस्तों, तो वीडियो जब अपने फ्रेंड के साथ शेयर करते हैं तो वीडियो स्टार्टिंग से स्टार्ट होती है। व्हाट इफ़ कि अगर मैं कहूँ आप अपने फ्रेंड को कोई वीडियो भेजना चाहते हैं और उसे कुछ स्पेसिफिक टाइम पीरियड का सीन दिखाना चाहते हैं, यानी कि कोई वीडियो आपने भेजी अपने फ्रेंड को, टेन मिनट की वीडियो है, आप चाहते हैं वो एक स्पेसिफिक पीरियड से देखना स्टार्ट करे, यानी कि आप चाहते हैं वो पाँच मिनट पाँच मिनट छः सेकेंड से स्टार्ट करे, तो आप कैसे उसे बताएंगे? तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप इसके लिए जा सकते हैं YouTube पे। अब इसी वीडियो को ले सकते हैं दोस्तों दोबारा, इसमें देख सकते हैं सात मिनट अड़तालीस सेकंड की वीडियो है, इसमें इंट्रो होगा, कुछ ना कुछ होगा। वीडियो जनरली स्टार्ट होगी तीन मिनट फोर्टी फाइव सेकेंड से, ऐसा हम सपोज कर लेते हैं। ओके दोस्तों, तो आप इसे शेयर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, आप अपने दोस्त को दिखाना चाहते हैं कि ये वीडियो तीन मिनट फोर्टी फाइव सेकेंड से देखनी है, तो आप कैसे उसे कर सकते हैं? तो आपको क्या करना है, आपको अपने दोस्त को शेयर करते वक्त, जैसे कि चलिए मान लेते हैं ये वो जगह है जहाँ पे आपको अपने दोस्त को शेयर करनी है, ये पेस्ट कर देंगे दोस्तों। अब दोस्तों ये लिंक आ चुकी है, आप इसे पेस्ट करके शेयर करेंगे, उसकी वीडियो स्टार्टिंग से स्टार्ट होगी। लेकिन दोस्तों अगर आपको इन केस और दोस्तों वो स्टार्टिंग से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन अगर आपको वो एक स्पेसिफिक टाइम से शो कराना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक पैरामीटर पास कर सकते हैं। क्या होता है ये पैरामीटर, मैं बताता हूँ दोस्तों। हर यूआरएल में कुछ ना कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे कि आप इसमें टाइम्स का पैरामीटर दे सकते हैं, और वो पैरामीटर कैसे दे सकते हैं वो एक डेवलपर जानता है। ओके दोस्तों, और आप भी जान सकते हैं, बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं है। यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क डालेंगे, पैरामीटर स्टार्ट होगा जिसकी की होगी और एक वैल्यू होगा, जैसे कि की है उसकी T, T is equal to time. अब यहाँ पे आप डाल सकते हैं इक्वल टू। ओके दोस्तों, यहाँ पे पैरामीटर में दो चीज़ होती है, की होती है और वैल्यू होती है। टी यहाँ पे की है, वैल्यू क्या होगी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि आपको आपके फ्रेंड को तीन मिनट और 45 सेकंड पे कराना, 35 सेकंड ले लेते हैं पर रीडायरेक्ट कराना है, तो इस तरीके से आप शेयर कर सकते हैं। पैरामीटर में दे दिया क्वेश्चन मार्क इज, फिर टाइम दे दिया की है जो कि is equal to value, value है zero three minute thirty five second और इसे आप शेयर कर सकते हैं। इन केस अगर आप आवर्स में करना चाहते हैं तो मिनट से पहले ज़ीरो वन और एच, आवर्स के लिए एच यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से मैं वो भी दिखा देता हूँ, जैसे कि ज़ीरो वन आवर्स अगर आप चाहते हैं कि इस पर रीडायरेक्ट करें, लेकिन हमारी वीडियो छोटी है तो हम आवर्स वाला कॉन्सेप्ट नहीं रखेंगे, अभी हम मिनट का ही रखेंगे। इसे मैं कर देता हूँ शेयर। अब मैं इस लिंक पे जैसे ही क्लिक करता हूँ देखते हैं क्या होता है। YouTube पे रीडायरेक्ट होते हैं और ये देखिए three minute thirty five second पे रीडायरेक्ट हो चुकी है। है ना कूल, जो आपको शायद मे भी ना पता हो कि पैरामीटर की और वैल्यू क्या होती है। तो इस तरीके से आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके दोस्तों, काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।